नमस्कार दोस्त, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। कमेंट पहले बता दो आप लोग कैसे और आपकी एग्जाम की तैयारी कैसे चली, सभी लोग कमेंट कर देना। तो फ्रेंड्स आज हम लगाएंगे Bihar SSC Inter level का हम लोग लगाएंगे सेट मैथ्स का, ओनली टू ओनली मैथ्स का सेट लगाना है, वो भी नया क्वेश्चन। तो आपको पता चलिए आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, मैथ का सेट लगाएंगे नए बेस्ट क्वेश्चन के साथ। क्लियर है, जो नया नया क्वेश्चन बनेगा आने की संभावना है उसी को हम सेट लगाएंगे। बातें समझ में आई? देखिए वीडियो का अंत तक बने रहेगा, आपको थोड़ा सा भी डाउट नहीं बचेगा, मेरे से वादा है, थोड़ा सा भी आपको डाउट नहीं बचने दूंगा। सभी क्वेश्चन का ऐसे बताऊंगा आपने कहीं देखा होगा ना ही आपने पढ़ा होगा, एकदम बेस्ट सॉल्यूशन के साथ बताने वाला हूँ, तो डाउट बचेगा ना, सवाल ही नहीं है। क्लियर है, मजा आएगा जरूर, वीडियो को अंत तक बने रहेगा। और इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब और शेयर इस वीडियो को जरूर करिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन मौजूद है, जल्दी से एक से दो बार इसे रीड करें, पढ़े, समझे, जाने और रिलेशन बनाए इस क्वेश्चन का, पहचाने की वैल्यू क्या दे रखा है, हमको क्या फाइंड करना है, ये दो बातें क्लियर होनी चाहिए, दिमाग में ये दो बातें दौड़नी रहनी चाहिए। क्लियर है, क्या वैल्यू दिया गया है और क्या हमको फाइंड करना है। क्लियर है, कभी भी किसी क्वेश्चन को हल कर रहे हो तो ये दो बातें क्लियर रखो। क्लियर है, कितनी बार मैं बता दूं। चलो तो इसका आंसर क्या होना चाहिए बताओ जल्दी। सिंपल और साधारण सा क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे, धीरे धीरे क्वेश्चन का लेवल भी बढ़ेगा। क्लियर है, चलिए तो इसका आंसर क्या होगा। देखिए समांतर श्रेणी में पद दे रखा है तीन अठारह तेरह, तीन आठ तेरह अठारह और तेईस डॉट डॉट पचासवां पद तक, है ना, तीन आठ है ना तेरह अठारह और तेईस डैश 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 चल जाएंगे, टप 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 करते करते पचासवां पद तक, है ना, मतलब पचास नंबर इस तरह अंक लिखे जाएंगे। तो हमसे पचासवां पद पूछा गया। बात ही आपको समझ में, क्वेश्चन आपने समझा, आप बोलेंगे बिल्कुल। तो हमसे पचासवां पद फाइंड करना है, तो कैसे निकालोगे, एक छोटी सी एंटीबायोटिक लगाना है, बोले तो फार्मूला। पचासवां पद निकालने के लिए तो एक फार्मूला लगा दो, A N equal to A plus में N minus one into D. इस फार्मूला को याद रखना है, आपने बचपन में पढ़ा होगा, बोले तो दस क्लास में। क्लियर है, इसी का यूज करना है। हमको पचासवां पद फाइंड करना है, कैसे, पचासवां वाह पद निकालना है। तो जो पचासवां है वो एन का वैल्यू है, किसका भाई, एन का वैल्यू है, तो ए लिखेंगे और एन के जगह पर क्या लिखोगे भाई, पचास लिखोगे। बात समझ में आई। चलिए, और क्वेश्चन दे रखा है तीन, है ना, तीन और आठ तेरह और इस तरह अठारह और तेईस। क्लियर है, ऐसे क्वेश्चन दिया गया है। तो हमसे यही वैल्यू पूछा गया है, पचासवां पद बताओ, ये वाला वैल्यू क्या होगा। क्लियर ना, तो ध्यान से समझना, हमने एन के जगह पर ये वैल्यू लिखा पचास। बातें समझ में, ए के जगह पर क्या लिखोगे भाई, ए के जगह पर ये पहला टर्म, ए मतलब होता है पहला टर्म, बोले तो पहला पद, तो पहला पद क्या है तीन, तो तीन डाल दो एक जगह पर, plus N minus one, N minus one, N के जगह पर कितना है भाई पचास है, तो पचास और माइनस के एक, क्लियर है, माइनस के एक कर लोगे तो कितना आएगा, उनचास आ जाएगा। बातें समझ में हाँ है ना, यहाँ गुना है तो गुना लगा दो। और डी, डी का वैल्यू क्या लिखोगे भाई, सार्व अंतर, इन डिफरेंस लेना है, इसका डिफरेंस है ना, पहला पद है ना, दूसरा पद और पहला पद का डिफरेंस लेते हैं। तो आठ में से तीन घटाओगे पाँच आएगा, सभी का अंतर पाँच पाँच है, वही डी का अंतर होता है, क्लियर है, सार्व अंतर। तो इसका डिफरेंस कितना हो जाएगा भाई, पाँच हो जाएगा, तो पाँच से मल्टीप्लाई कर दो। बातें समझ में आई। अब हमको तो ये पचासवां पद ही निकालना है, तो ये तो तीन होगा और प्लस इसको गुना करोगे तो दो सौ पैंतालीस है ना, तो आंसर कितना होगा, तीन सौ अड़तालीस। यही तो शुद्ध आंसर है ना, इसमें दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। हम बहुत इस क्वेश्चन को धीरे से बताएँ है ना, धीमे धीमे बताएँ, सभी को आंसर आ गया होगा, मुझे पता है, क्योंकि सिंपल सा क्वेश्चन है ना भाई, सिंपल सा क्वेश्चन है, आपने क्लास दस में पढ़ा होगा है ना, तो मुझे इतना धीरे धीरे बताने की जरूरत नहीं थी, लेकिन फिर भी किसी को समझ में ना आया है, इसीलिए हमने धीरे बताया। बातें आपको समझ में आई, जिन्होंने बना ली हो तो सब बात क्लियर ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन बनाओ, नेक्स्ट क्वेश्चन बताओ। अगला क्वेश्चन बनाना, इसका क्वेश्चन का जवाब दो कि आंसर क्या होगा। ये क्वेश्चन थोड़ा बढ़ गया, लेवल बढ़ेगा धीरे धीरे, तो इसका जवाब दे क्या होगा इसका आंसर बताओ। ए और बी की दक्षता है ना, कार्य करने की जो क्षमता का जो रेशियो तीन अनुपात पाँच है, है ना। यदि दोनों एक साथ कार्य करते हुए एक एक कार्य को पंद्रह घंटे में पूरा कर सकते, तो ए अकेला उसी काम को कितने घंटे में पूरा करेगा। क्लियर है। देखिए ए और बी दो व्यक्ति हैं, उनकी कार्य करने की जो क्षमता है, जो इफिशियंसी है, कार्य करने की जो क्षमता है, उसका रेशियो दे रखा है तीन अनुपात पाँच। क्लियर है। दोनों मिलकर पंद्रह घंटे में काम करते हैं, तो ए का पूछा गया ए कितने घंटे में कंप्लीट करेगा उस काम को। तो ध्यान से समझना, देखिए दो व्यक्ति मान लीजिए हैं ए और बी, इनका जो इफिशियंसी है ना, इफिशियंसी है ना, इफिशियंसी क्या दे रखा है भाई, इफिशियंसी का जो रेशियो है तीन अनुपात पाँच है, है ना, यही दे रखा है। आप बोलेंगे बिल्कुल यही क्वेश्चन में है, बातें समझ में बिल्कुल। चलिए इफिशियंसी तीन अनुपात पाँच है, अगर ये दोनों मिल जाते हैं, दोनों मिलकर एक साथ काम करते हैं, एक साथ काम करते तो पंद्रह घंटे में काम को कंप्लीट करते हैं, है ना, यही लिखा है पंद्रह घंटे में काम को पूरा करते हैं। तो ध्यान दो, मैं पूछूं ये इफिशियंसी है या इसका ए और बी का, मैं पूछूं एक घंटे में ये कितना काम करते होंगे, तो तीन और ये पाँच कितना होगा आठ, यानी आठ घंटा, आठ ओ सॉरी एक घंटे में आठ काम कंप्लीट करते हैं, हाँ है ना। बातें समझ में आई, आप बोलेंगे बिल्कुल। बातें समझ में आई, आप बोलेंगे बिल्कुल। दोनों मिलकर, दोनों मिलकर एक घंटे में आठ काम कंप्लीट करेंगे, एक घंटे में आठ काम कंप्लीट करेंगे, तो पंद्रह घंटे में कितने भाई, पंद्रह घंटे में पंद्रह आठ एक सौ बीस, यानी एक सौ बीस काम को कंप्लीट कर देंगे पंद्रह घंटे में। इतनी बातें आपको समझ में आई। चलिए, यानी टोटल काम एक सौ बीस है, हमको बताना है, हमको बताना है ये एक सौ बीस काम को ए कितने दिन में करेगा भाई, ओ सॉरी, ए कितने घंटे में करेगा? तो ए जो है एक घंटा में तीन काम करता है, तो 120 काम करने के लिए कितना टाइम लगेगा, तीन से डिवाइड कर दो, तीन से डिवाइड करोगे तीन चौके बारह, चालीस घंटे में काम को कंप्लीट कर देगा। करेक्ट आंसर। बात ही आपको समझ में आई, बात ही आपको समझ में। टाइम निकालते कैसे, टोटल काम बटे इफिशियंसी, मतलब एक घंटे का काम है, टोटल काम में इफिशियंसी से डिवाइड कर दोगे तो टाइम निकल के आता है। क्लियर? तो ये टोटल काम है, ये एक एफिशिएंसी है, डिवाइड किया चालीस घंटे में एक काम को कंप्लीटली खत्म कर देगा। बात ही आपको समझ में आई है ना? तो किसी को दिक्कत यहाँ से थोड़ी सी भी छोटी सी क्वेश्चन है, आपको डाउट नहीं होना चाहिए इस क्वेश्चन। आगे बढ़ सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बताओ, इस क्वेश्चन को बताना भाई क्या आंसर होगा, जल्दी से बताओ। ये अच्छा क्वेश्चन जल्दी से बताओ इसका आंसर क्या होगा। अभी हम 10 सेकंड आपको टाइम दिया इसको समझने और जानने के लिए, जल्दी बताओ क्या आंसर होगा। देखो कैसे हल करोगे। यदि एक, यदि एक निश्चित धनराशि दो वर्षों के लिए दस प्रतिशत की दर से वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का जो बीच का डिफरेंस है चार सौ चौंसठ है, तो निवेश की गई धनराशि ज्ञात करना है, हमको प्रिंसिपल वैल्यू निकालनी है। क्लियर? तो इस प्रकार से जब भी क्वेश्चन पूछे जाए किस प्रकार के मेरे भाई, ऐसे कि जब चक्रवृद्धि ब्याज बोले तो कंपाउंड इंटरेस्ट और सिंपल इंटरेस्ट का जो डिफरेंस दे रखा हो, है ना, और टाइम भी दिया गया हो और हमसे प्रिंसिपल भी पूछ लिया जाए, है ना, प्रिंसिपल पूछ लिया जाए, तो इस तरह का क्वेश्चन को कैसे हल करोगे मेरे भाई, कैसे हल करोगे, ध्यान से समझना। देखिए आपको कुछ नहीं करना है, आपको कुछ नहीं करना है, थोड़ी सी आपको दिमाग लगानी है। और एक बात आपको याद रखना है, क्या, जब भी आपको डिफरेंस दिया गया, डी से डिफरेंस होता है, बातें समझ में, डिफरेंस दिया गया हो, है ना, और पी का वैल्यू पूछा जाए तो कुछ करेंगे नहीं, डी बराबर याद रखना है, डी बराबर पी गुने आर बट्टे में सौ का होल स्क्वायर कर देना। क्लियर है? आप बोलेंगे बिल्कुल सही, यही याद रखनी छोटी सी बातें, है ना, हजार नंबर याद रख सकते हो, ये बातें नहीं याद रहेगी, छोटी सी बातें। देखो डिफरेंस कितना है मेरे भाई, चार सौ चौंसठ, है ना, हमको तो पी का वैल्यू निकालना है तो पी रख दो ऐसे ही, आर, आर का वैल्यू बोले तो रेट, रेट यानी दर, दर का वैल्यू कितना है दस प्रतिशत, और ये कितना है भाई सौ, है ना, सौ का स्क्वायर कर लो, इसको भी स्क्वायर कर लो तो सौ हो जाएगा, और सौ का स्क्वायर कर दो दस हज़ार हमने लिख लिया डायरेक्ट, दो जीरो से दो जीरो, यानी पी का वैल्यू कितना आएगा मेरे भाई, इसको इधर फेंक दो तो चिपक जाए जाकर, चिपकेगा तो कितना होगा भाई, दो जीरो चिपका देंगे, यानी यही तो करेक्ट आंसर है ना, चार हजार, सॉरी हाँ कितना होगा, छियालीस सौ, छियालीस हजार चार सौ आंसर करेक्ट। क्लियर है ना, छियालीस सौ चार सौ करेक्ट आंसर। बातें समझ में आई आपको? थोड़ी सी आपको डाउट, ना ही आपको दिमाग लगाना है ज़्यादा, ना ही एक्स्ट्रा कुछ खर्च करना है, बस ये छोटी सी एंटीबायोटिक याद रखोगे दो सेकंड के सामने आंसर। बातें समझ में यहाँ आएगा तो किसी को डाउट इस क्वेश्चन थोड़ी सी भी नहीं होगी। चलो नेक्स्ट बताओ, <coughs> नेक्स्ट बताओ क्वेश्चन का आंसर क्या है मेरे भाई, जल्दी। ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है, आप कोई भी एग्जाम देते हो, आप ssc के C G L, C H S L, M T S कोई भी एग्जाम देते हैं, या Bihar SSC का तो ये mocktest है, है ना, तो इस तरह कोई भी या अदर स्टेट का भी एग्जाम देंगे तो इस तरह का क्वेश्चन जो अभी ना आपकी स्क्रीन पर मौजूद है, ये बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, पॉपुलर है ना, इतना ज़्यादा क्वेश्चन ये पसंदीदा है एग्जामिनर का, पूछो मत, हाँ या ना, क्लियर है। तो इस तरह क्वेश्चन को हल कैसे करते हैं दो सेकंड में बताऊंगा कैसे निकाल लोगे, है ना। पहले आप ट्राई कर लो, मैं बता रहा हूँ उसके बाद, क्लियर है, आप ट्राई करो पहले। आपको ना ही किसी का ए प्लस बी का होल स्क्वायर करना है, ना ही कुछ करना है, दो सेकंड में इस क्वेश्चन को उड़ा सकते हो। देखना ध्यान से कैसे उड़ाओगे, है ना, ध्यान से समझना, क्योंकि भाई ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस तरह हर एग्जाम में से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो सभी एग्जाम के लिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान से समझना। देखिए x plus one upon x equal to पाँच रूट टू है, है ना, पाँच रूट टू है। हमसे पूछा क्या गया भाई, एक्स के पावर चार, है ना, एक्स के पावर चार plus x power minus inverse four, clear है, ये हमसे वैल्यू पूछा गया इसका। एक बात बताओ, ध्यान से समझना, यहाँ पर आपको बुड़बक बनाया है, कैसे ध्यान से समझना। देखिए एक्स के पावर माइनस चार है, इसको मैं पलट दूंगा, इसको मैं पलट दूंगा तो एक बटा एक्स के पावर चार नहीं होगा, है ना, नीचे एक होता है मेरे भाई, इसके नीचे क्या है, एक है, पलटूंगा तो ये ऐसा ही होगा। ध्यान से समझो, एक्स पावर माइनस चार, इसके नीचे कुछ नहीं तो एक है, इसको ऊपर फेंकोगे तो इसको नीचे लाओगे तो माइनस हट जाएगा, यही होगा। बातें समझ में आई, खुल कर सब पढ़ना है। चलिए मतलब हम क्या समझाना चाहते हैं ध्यान से समझ लो। यहाँ पावर कितना है भाई, एक है, एक्स का पावर कितना है, एक है, यहाँ पावर कितना है, चार है। बोले तो हमको पावर एक से पावर चार पर जाना है, है ना, पावर एक से पावर चार पर जाना है, पावर एक से पावर चार पर जाना है, तो कैसे जाओगे, हाँ कैसे जाओगे, डायरेक्ट कूद के तो नहीं चले जाओगे, स्टेप बाय स्टेप चलना है, है ना। तो ध्यान से समझे, डायरेक्ट कूदोगे तो पैर टूट जाएगा, तो स्टेप बाय स्टेप कैसे चलोगे ध्यान से समझेंगे। जो ये पावर चार है इसको टू पार्ट में ब्रेक कर देंगे, कैसे टू पार्ट में, दो प्लस दो में, दो प्लस दो में, यानी दो दो कितना होगा, चार होगा। एक लड़का बोला एक प्लस तीन भी चार होता है, बिल्कुल सही जवाब दिया उसने, बट एक प्लस जो तीन है चार होगा, उसमें नहीं तोड़ना है, ज़्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, उतना ही लगाओ जितना जरूरत है, यानी दो प्लस दो दो कितना होगा, चार होगा। बातें समझ में आई आपको? बोले बिल्कुल, हमेशा किसमें तोड़ना है, दो प्लस दो में, क्लियर है ना। चलो अब काम बन गया। देखिए पावर एक से पहले हम पावर दो पर आएंगे, यानी एक्स के पावर दो प्लस वन अपॉन एक्स के पावर दो इक्वल टू, देखिए पावर एक से पावर दो पर जब जाएंगे तो यहाँ पे जो वैल्यू रहेगा उसका स्क्वायर करके माइनस दो करने का फॉर्मूला होता है, है ना। पावर एक से पावर दो पर जाना हो तो यहाँ पे जो वैल्यू मान लीजिए एम है तो एम के स्क्वायर करके माइनस दो किया जाता है। बातें समझ में आई। चलो तो हम इसका स्क्वायर करेंगे तो पाँच का स्क्वायर पच्चीस, पच्चीस और इसका स्क्वायर करेंगे तो दो, पच्चीस दूना पचास, पचास माइनस पचास में से दो माइनस कर लो अड़तालीस।
कितना आएगा अड़तालीस। तो हमने पावर एक से दो पर आ गया, हमको जाना है चार पर, तो स्टेप बाय स्टेप चलेंगे ना, तो दो पर आ गए और दो बार जाएंगे, है ना, तो फिर हम पावर दो पर आ जाएंगे। चलिए चलिए, ओ सॉरी, यहाँ से नहीं, यहाँ से, तो एक्स के पावर दो प्लस वन अपन एक्स के पावर दो, क्लियर है, इक्वल। अब यहाँ ध्यान समझो, देखिए हमने वैल्यू निकाला कितना अड़तालीस, फिर हमको पावर दो पर जाना है, दो पर दो बार तो चले गए, अब दो बचा फिर दो पर से जाएंगे, है ना, फिर दो दो चार हो जाएगा, वैल्यू आ जाएगा। तो ध्यान समझो, जो यहाँ वैल्यू रहेगा, जो यहाँ वैल्यू रहेगा उसका स्क्वायर करके फिर माइनस दो कर दो, हमको पावर दो ही पर जाना है ना, तो दो पर जाने के लिए तरीका क्या है, जो वैल्यू रहेगा उसका स्क्वायर करके माइनस दो। तो अड़तालीस का स्क्वायर कितना हो, तेईस जीरो चार होता है, है ना, तेईस तेईस जीरो चार, स्क्वायर याद रखनी है, तेईस जीरो चार, और माइनस के दो कर लो, अब माइनस को दो कर लो, तेईस जीरो दो, करेक्ट आंसर, करेक्ट आंसर। बात ही समझ में आई। तो अब जब तरीका पता रहेगा तो ऐसे थोड़ी ना करोगे, धीरे धीरे, बस टू सेकेंड लगेगा, क्लियर, दिमाग में ही हल कर लो। इसका स्क्वायर करे के बाद दो बार घटा देंगे, जो वैल्यू आएगा फिर उसका स्क्वायर करके दो घटा देंगे, काम खत्म, काम खत्म हो जाएगा। ना ही आपको ऐसे लिखने की जरूरत है। एग्जाम में कैसे करोगे, जब ऐसे क्वेश्चन आए तो आपको तो पता रहेगा चार रहेगा तो उसको दो बार तोड़ना है, दो दो में, जब दो दो हो जाएगा तो जो यहाँ वैल्यू रहेगा उसका स्क्वायर पहले करो, दो घटा लो, फिर जो वैल्यू आएगा उसका स्क्वायर करो, दो घटा लो, आंसर, बात खत्म, क्लियर है। तो ये आपको तो क्वेश्चन समझ में अच्छी तरह आई होगी, क्लियर है, आपको डाउट इस क्वेश्चन में थोड़ी सी भी नहीं होगी। चलो चलो नेक्स्ट क्वेश्चन बताओ। <coughs> इस क्वेश्चन का जवाब देना, इससे शानदार क्वेश्चन हो ही नहीं सकता। तो इस क्वेश्चन को ध्यान से समझ के और ध्यान से बनाना है, जल्दी जवाब दे, कमेंट करें क्या होगा इसका आंसर, जल्दी बता दो। दो सेकंड के अंदर आपको इसका जवाब देना है, जल्दी से बता दो कि आंसर होगा क्या, बताओ क्या हो सकता है आंसर इसका, बना आपसे। चलिए कैसे करोगे, एक धूप व्यापारी किसी सामान को आठ सौ में खरीद कर उसका मूल्य बारह सौ रुपया अंकित कर दिया, है ना, अंकित कर देता है बारह सौ रुपया, तथा उसका अंकित मूल्य पर उसने दस प्रतिशत के छूट देने का प्रावधान रखा, मतलब दस ही परसेंट का छूट देकर माइंडसेट किया। तो बताइए उसका प्रॉफिट कितना का हुआ। बहुत सिंपल सी क्वेश्चन है, आपको क्वेश्चन समझ में आया। देखिए ध्यान से मैं बता रहा हूँ, एक व्यापारी है या बोले तो व्यक्ति है, आठ सौ रुपये मार्केट से सामान खरीद के लाया और बारह सौ का स्टिकर चिपका दिया उस पर, है ना, बारह सौ का स्टिकर चिपका दिया, बोले तो मार्कअप कर दिया, मार्क प्राइस कर दिया बारह सौ रुपया। और दिमाग में माइंडसेट किया कि मैं दस ही परसेंट डिस्काउंट दूंगा, इससे ज़्यादा ना ही कम दे सकता हूँ, ना ही ज़्यादा दूंगा ना ही कम, दस परसेंट से ऊपर नीचे एक भी पॉइंट नहीं होगा। तो बताना है उसका प्रॉफिट क्या होगा। तो कैसे करोगे इस क्वेश्चन का मेरे भाई, ध्यान से समझना मेरे प्यारे भाई। देखिए मैं पूछूं, मैं पूछूं वो व्यापारी है कितने में खरीद के लाया वस्तु को, आठ सौ रुपये में, है ना, आठ सौ रुपये में खरीद के लाया और मार्कअप कर दिया, है ना, मार्कअप कर दिया चार सौ के, यानी अंकित मूल्य कितना हो जाएगा, मार्क प्राइस कितना होगा, बारह सौ, है ना, बारह सौ का स्टिकर चिपका दिया, यानी चार सौ रुपये एक्स्ट्रा इस पर रखा ना, यानी जो पैसा बढ़ा कर रखते हैं उसी को बोलते हैं मार्कअप। क्लियर है ना। आठ सौ में खरीद के लिया, चार सौ रुपया मार्कअप किया, बोले तो बारह सौ रुपया क्या हो गया उसका मार्क प्राइस। क्लियर है। एक बात ध्यान से समझो, देखिए उसने दिमाग में माइंडसेट किया कि मैं दस ही परसेंट का डिस्काउंट दूंगा, तो डिस्काउंट किस पर दिया जाता है आपको पता ही, हमेशा मार्क प्राइस पर बोले तो अंकित मूल्य पर हमको डिस्काउंट दिया जाता है। क्लियर है ना। तो बारह सौ का दस परसेंट, बारह सौ का दस परसेंट तो बताओ कितने में बेचा होगा, तो बारह सौ का दस परसेंट निकाल लो, बारह सौ का दस परसेंट निकालो, दो जीरो से दो जीरो और बारह में इसमें गुना करो एक सौ बीस, यानी एक सौ बीस रुपये का डिस्काउंट माइनस करोगे दस अस्सी आएगा, है ना, दस अस्सी आएगा। तो किसी को दिक्कत थोड़ी सी भी आपको दस परसेंट डिस्काउंट निकालने में किसी को दिक्कत नहीं होनी चाहिए। चलो आठ सौ रुपये में खरीदा और दस अस्सी में बोलो तो एक हज़ार अस्सी में सेल कर दिया, तो मैं पूछूं बताओ ना प्रॉफिट कितने का हो जाएगा, प्रॉफिट कितने का होगा, तो माइनस कर लो, जब माइनस करोगे कितना होगा दो सौ अस्सी, यानी दो सौ अस्सी रुपये तो प्रॉफिट उसने कमाया। तो हमको बनाए प्रतिशत में, पैसे में नहीं, रुपये में नहीं, प्रतिशत में बताओ कितने प्रॉफिट हुआ। तो दो सौ अस्सी का प्रॉफिट किस पर, अंकित मूल्य पर बोले तो आठ सौ पर, तो सौ पर कितना, सौ पर कितना काट दो कितना होगा, आठ त्रिक चौबीस, आठ पच्चीस चालीस, पैंतीस प्रतिशत का डिस्काउंट देगा। यही तो सूद आंसर है ना, पैंतीस प्रतिशत का डिस्काउंट। मार्केट में इतना डिस्काउंट कहाँ चलता है, दो पाँच का डिस्काउंट ही देगा, है ना, तो पैंतीस परसेंट का डिस्काउंट देगा, यही सूद आंसर है। क्लियर है, हाँ है ना। तो किसी को दिक्कत कि आपको डिस्काउंट निकालने में परेशानी, अरे भाई पर्वों का त्यौहार है, कपड़ा खरीदने जाओगे दिवाली में, छठ में, तो कैसे खरीदोगे मेरे भाई, है ना, डिस्काउंट देगा तो आपको उल्लू बना देगा, तो डिस्काउंट निकालना पहले सीख लो। क्लियर ना। चलिए चलो नेक्स्ट क्वेश्चन बताओ। अब अगले क्वेश्चन पर आते हैं, इससे भी शानदार क्वेश्चन। देखिए शानदार नहीं है, बहुत ही इजी और धाकड़ क्वेश्चन है। तो इस क्वेश्चन कैसे हल करोगे, यदि चार अंकों की छोटी से छोटी संख्या को छह अंकों से बड़ी से बड़ी संख्या से घटा दिया जाए तो शेष क्या बचेगा, रिमेनिंग क्या बचेगा, रिमाइंडर क्या बचेगा। मैं आपसे क्वेश्चन किया कि चार अंकों की क्या भाई, चार अंकों की सबसे छोटी संख्या और छह अंकों की सबसे बड़ी संख्या बताओ क्या होगा। तो बच्चा बच्चा बता दिया होगा, बचपन में ही ने हमने दो क्लास में पढ़ा था क्या भाई, चार अंकी, चार अंक की स्मॉलेस्ट नंबर क्या होगा बताओ, और छह अंक का बिगेस्ट नंबर क्या होगा बताओ, कमेंट करो। ये हम मेरा क्वेश्चन है। तो चार अंक की सबसे छोटी संख्या एक हज़ार ही तो बनेगा ना भाई।
एक हज़ार बनेगा। और छः अंकों की सबसे बड़ी संख्या कितना होगा, नौ लगाते चले जाओ, नौ लगाते जाओ, कितनी बार भाई, छः बार। तो ये हो गया छः अंकों की सबसे बड़ी संख्या। अगर मैं इसमें से इसको घटा दूंगा, बड़े में से छोटे को घटाते हैं, तो बड़े में से छोटे को घटाओगे तो क्या बचेगा रिमेनिंग, यही तो पूछा गया है ना। तो रिमेनिंग क्या बचेगा, माइनस कर लो, यानी नौ नौ आठ और नौ नौ नौ, यही तो शुद्ध आंसर है, यही तो शुद्ध आंसर है, इसमें मिलावट ही नहीं है, प्योर शुद्ध है, है ना, प्योर शुद्ध है। नौ नौ आठ नौ नौ नौ, क्लियर, मोबाइल नंबर नहीं है। चलो ये शुद्ध आंसर लगा लो। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, ये सिंपल सी क्वेश्चन थी, है ना। चलो इस क्वेश्चन का हल करोगे। देखिए ये जो क्वेश्चन है आपको ना ही कंसेप्ट का यूज करना है, ना ही आपको ट्रिक का, इसमें आपको लगाना है लॉजिक, दिमाग को खर्च करना है, है ना, दिमाग लगानी है इस क्वेश्चन में, दिमाग से इस क्वेश्चन को उड़ाना है। जल्दी बताओ कैसे करोगे, है ना। कंसेप्ट ना ही समझना है, ना ही इसमें कंसेप्ट लगाना है, ना ही कुछ भी, क्लियर है। तो दिमाग से इसमें थोड़ा सा दिमाग आपको खर्ची करनी पड़ेगी। कैसे खर्ची करोगे ध्यान से समझना। बारह आदमी, बारह आदमी प्रतिदिन नौ घंटे काम करके चौबीस सौ रुपया कमाते हैं, है ना। तो नौ आदमी आठ घंटे प्रतिदिन काम करके सात दिन में कितना कमाए, तो ये लॉजिक वाला क्वेश्चन है ना भाई, थोड़ी सी दिमाग लगाओ। मैं पूछूं मेरे भाई, मैं पूछूं एक आदमी, मेरी बातों को ध्यान समझना, समझ गए तो क्वेश्चन उड़ा दोगे। एक आदमी एक घंटे में, एक आदमी क्वेश्चन में क्या दिया, एक आदमी एक घंटे में एक दिन में कितना कमाएगा। मैं पूछ रहा हूं एक आदमी, ध्यान से समझो, एक आदमी एक घंटे में एक दिन में कितना रुपया कमाएगा, बताओ कितना रुपया कमाएगा। तो कैसे निकालोगे, टोटल जो व्यक्ति हैं, टोटल व्यक्ति बारह आदमी नौ घंटे में कितने कमाते हैं, चौबीस सौ रुपया। चौबीस सौ रुपया लॉजिकल सोचो, चौबीस रुपया कमाते हैं। तो मैं पूछ रहा हूँ एक आदमी एक घंटे में एक दिन में कितना रुपया कमाएगा, कितना रुपया कमाएगा। तो टाइम क्या है, बारह दिन, बारह आदमी और नौ घंटे से डिवाइड कर दो, आ जाएगा एक आदमी का, हाँ या ना। बताओ, सिंपल सी तो बातें हैं ना, समझे कि नहीं समझे। एक आदमी का निकालने के लिए क्या करोगे, टोटल जो सैलरी है, टोटल आदमी है और टोटल टाइम से डिवाइड कर दो, बस। क्लियर है आपको ये बातें समझ में आई? आप बोलेंगे बिल्कुल सही। तो यहाँ से क्या आएगा भाई, निकालोगे तो एक आदमी एक घंटे एक दिन में कितना कमाएगा ये आएगा। तो डिवाइड करोगे तो बाई समथिंग आएगा, कुछ डिवाइड करने की जरूरत नहीं है। हमसे क्या पूछा गया भाई, हमसे पूछा गया नौ आदमी आठ घंटे में प्रतिदिन काम करके सात दिन में कितना कमाएंगे। जब एक आदमी इतना कमाता है, जब एक आदमी इतना कमाता है तो नौ, तो गुना कर दो नौ आदमी आठ घंटे और सात दिन में कितना कमाएगा, तो इसी से मल्टीप्लाई कर दो, दो सेकंड में आ जाएगा ना आंसर। नौ से नौ तो उड़ा ही सकते हो, बारह से काटोगे दो सौ और इसको गुना कर लो, आठ से तो छप्पन, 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 आठ से तो छप्पन होगा और छप्पन का डबल कर दो, यानी भाई छप्पन का डबल कितना होगा, ऑप्शन में दे रखा होगा एक सौ बारह, है ना, एक सौ बारह और दो जीरो लगा दो, दो जीरो, करेक्ट आंसर। बात खत्म। लॉजिक लगाओ भाई भाई, लॉजिक लगाओ, बात समझ में आई है ना? किसी को दिक्कत, इसमें आपको कंसेप्ट लगाने की जरूरत नहीं है। कैसे किया हमने, ध्यान से समझो, कैसे समझा रहा हूँ एक बार और, क्योंकि इसमें लॉजिक की बात है, कंसेप्ट नहीं। ये चौबीस तक कमाते हैं, है ना, कौन कितने व्यक्ति मेरे भाई, बारह आदमी और नौ घंटे में। तो एक आदमी के निकालने के लिए बारह आदमी नौ घंटे से उसके सैलरी में डिवाइड कर देंगे तो एक आदमी का आएगा। तो एक आदमी का इतना, तो इतना पर कितना बताओ, तो उससे मल्टीप्लाई कर देंगे ना, तो आंसर आ जाएगा। चलो इसमें लॉजिक लगानी है आपको। <clears throat> नेक्स्ट पर आ जाते हैं। देखिए ये अच्छा क्वेश्चन है आपके लिए, है ना, तो कैसे करोगे, ध्यान से समझना। एक परीक्षा में एक परीक्षार्थी अधिकतम तीस प्रतिशत अंक पाता है, प्राप्त करता है बोले तो, तो वह तीस अंकों से फेल भी हो जाता है, तीस परसेंट अंक प्राप्त किया और तीस अंक से फेल हो गया। तो दूसरा परीक्षार्थी अधिकतम अंक पैंतालीस प्रतिशत पाता है और पंद्रह अंकों से पास हो जाता है। चलिए ठीक है, तो अधिकतम अंक कितना है, मतलब बताना है पेपर कितने नंबर का हुआ। तो फ्रेंड समझो, इसका भी दिमाग थोड़ी सी खर्च करो और कंसेप्ट लगाने की जरूरत नहीं है, ध्यान से समझना। एक परीक्षा में परीक्षार्थी अधिकतम तीस प्रतिशत अंक प्राप्त किया, कितने मेरे भाई, तीस प्रतिशत अंक प्राप्त किया, क्लियर है ना। तीस प्रतिशत अंक प्राप्त करता है फिर भी लेकिन वह, फिर भी लेकिन वह कितने अंक से, तीस अंक से फेल हो जाता है, माइनस क्यों, फेल हुआ, क्लियर है ना। चलो तीस अंक प्राप्त किया लेकिन तीस अंक से फेल हो गया, बातें समझ में आई, हाँ है ना, आप बोलेंगे बिल्कुल सही। अब जो दूसरा पीछा विद्यार्थी है जो पैंतालीस प्रतिशत अंक प्राप्त किया, पैंतालीस प्रतिशत अंक प्राप्त किया लेकिन पंद्रह परसेंट अंक से पास हो गया, है ना, पंद्रह परसेंट अंक से पास हो गया, क्लियर है, हाँ है ना। आपको ये क्वेश्चन समझ में आया। अभी हमने क्वेश्चन किया, तीस परसेंट अंक लाया और तीस नंबर से फेल हो गया, पैंतालीस परसेंट अंक लाया और पंद्रह नंबर से पास हो गया। यहाँ पे कुछ नहीं करने का, मैं पूछे इन दोनों का डिफरेंस बता दो, अंतर, तो घटा लो बस। डिफरेंस मतलब क्या, घटाओ, तो माइनस कर लो। जब माइनस करोगे और यहाँ पे माइनस करोगे तो यहाँ माइनस करने पे कितना होगा, माइनस के पंद्रह परसेंट, हाँ या ना। आप बोलोगे बिल्कुल सही, माइनस के तो पंद्रह परसेंट होगा। और यहाँ माइनस करो, यहाँ माइनस माइनस बोले तो माइनस के पैंतालीस, क्लियर ना, पैंतालीस, तो माइनस से माइनस खत्म, माइनस से माइनस खत्म, पंद्रह परसेंट का वैल्यू इतना है, पंद्रह परसेंट का वैल्यू इतना है, तो एक परसेंट का वैल्यू कितना होगा बताओ, पंद्रह या पैंतालीस, तीन होगा। और हमेशा जो पेपर होता है अपने आप में हंड्रेड परसेंट होता है ना, कि किसी का पेपर आज तक किसी का पेपर बीस परसेंट का हुआ है, बिल्कुल नहीं। बोर्ड के एग्जाम दिया होगा तो सभी पेपर सौ सौ नंबर का होगा, बोले तो हंड्रेड परसेंट का ना।
तो एक परसेंट का वैल्यू इतना, तो सौ परसेंट पेपर बनाने के लिए सौ से गुना ना भाई, तो तीन सौ ही तो नंबर का पेपर होगा करेक्ट आंसर, तीन सौ ही नंबर का तो पेपर हुआ, यही तो करेक्ट आंसर है, यही तो बवाल है। बताओ किसी को दिक्कत, हमने क्या बताया था, किसी भी क्वेश्चन में आपको डाउट नहीं बचने दूंगा, सभी खोलकर सभी क्वेश्चन का मैं खोल देता हूँ। क्या आपको इसमें डाउट बताओ, एक परसेंट का इतना तो सौ परसेंट का वैल्यू कितना, तीन सौ, तो नहीं दिक्कत आपको, ना ही आपको कुछ भी दिक्कत। चलो नेक्स्ट बताओ, नेक्स्ट क्वेश्चन बताओ क्या होगा जवाब, जल्दी से, अरे कमेंट करो ना मेरे भाई, जल्दी से बताओ इसका आंसर क्या होगा। धाकड़ धाकड़ क्वेश्चन आपके सामने है, देखिए कैसे इसको करोगे हल। बाईस सौ रुपया का मिश्रण चार वर्ष में अट्ठाईस सौ सोलह रुपया हो जाता है, तो बारह सौ रुपया का उसी साधारण ब्याज की दर से चार साल में कितना मिश्रण धन होगा। ध्यान से समझना, इस क्वेश्चन है कंसेप्चुअल क्वेश्चन है, कंसेप्ट से बनाएंगे, ध्यान से समझो कैसे करोगे इस क्वेश्चन का। थोड़ी सी दिमाग लगानी है। प्रिंसिपल कितना दिया मेरे भाई, बाईस सौ रुपये, दो हज़ार दो सौ ना, प्रिंसिपल तो यही देखा दिया गया है। और अमाउंट कितना हो जाता है चार साल में, अमाउंट कितना हो जाता है दो हज़ार आठ सौ सोलह रुपया। क्लियर है ना, ये तो हमने क्वेश्चन लिखा। प्रिंसिपल इतना है, अमाउंट इतना है, यानी प्रिंसिपल बाईस सौ रुपया, चार साल में कितना हो गया दो हज़ार आठ सौ सोलह रुपया, है ना, चार साल में। तो मैं पूछूं आपसे मेरे भाई, बताओ ये पैसा बढ़ा कितना होगा। मैं पूछूं ब्याज बता दो, सिंपल इंटरेस्ट बता दो, साधारण ब्याज बता दो कितना बढ़ा होगा चार साल में। तो माइनस कर लो ना, अमाउंट में से प्रिंसिपल माइनस कर लो तो साधारण ब्याज आएगा, तो इसमें से इसमें माइनस कर लो तो छः सौ सोलह होगा, होगा कि नहीं होगा, छः सौ सोलह, यानी चार साल में रुपया कितना बढ़ा, छः सौ सोलह रुपया। क्लियर है। तो मैं पूछूं किस रेट से बढ़ा, हमको रेट बताओ, रुपए में नहीं बताओ, प्रतिशत में बताओ कितना प्रतिशत बढ़ा, है ना, यानी रेट परसेंट मैं पूछ रहा हूँ। तो कैसे निकालोगे रेट परसेंट, छः सौ सोलह रुपया बढ़ा है, छः सौ सोलह रुपया बढ़ा है किस पर मेरे भाई, प्रिंसिपल पर बोले तो प्रिंसिपल कितना है बाईस सौ, तो सौ पर कितना, तो सौ पर कितना, दो जीरो से दो जीरो, बाईस से काट लो, अट्ठाईस प्रतिशत नहीं आएगा, यानी अट्ठाईस प्रतिशत की रेट से, अट्ठाईस प्रतिशत की रेट से क्या है भाई, ब्याज बढ़ा है चार साल में छः से सोलह रुपया, तो अमाउंट कितना हो गया दो हज़ार आठ से सोलह रुपया। कि आपको यहाँ तक थोड़ी सी भी दिक्कत है तो खुलकर बताओ, बताओ क्या आपको रेट निकालने में दिक्कत? बिल्कुल नहीं। हमने ब्याज निकाला, ब्याज हमने क्या निकाल लिया, रेट प्रतिशत निकाल लिया, बात ही आपको समझ में आ ही रही होगी। चलो अब हमसे क्वेश्चन पूछा गया बारह सौ रुपया जो है, बारह सौ रुपया जो है इसी रेट से बोले तो अट्ठाईस प्रतिशत के रेट से ही, अट्ठाईस प्रतिशत के रेट से ही अमाउंट क्या होगा, अमाउंट क्या होगा, इसी का जवाब देना है। तो क्या होगा, बहुत सिंपल सा है। देखिए बारह सौ रुपया है, बारह सौ रुपया है, है ना, बारह सौ रुपया है, उस पर अट्ठाईस परसेंट बढ़ा दो, अट्ठाईस प्रतिशत बढ़ा दो, अट्ठाईस प्रतिशत आओगे बट्टे में सौ, दो जीरो से दो जीरो, बारह गुने अट्ठाईस तीन सौ छत्तीस, है ना, तीन सौ छत्तीस ही तो होगा।
क्लियर ना? आप बोलेंगे बिल्कुल सही। तीन सौ छत्तीस, तीन सौ छत्तीस रुपया क्या होगा, बढ़ेगा, तीन सौ छत्तीस रुपया बढ़ेगा चार साल में अट्ठाईस परसेंट के रेट से। तो अमाउंट कितना होगा, बस इसको जोड़ दो ना, पंद्रह छत्तीस ना, और पंद्रह छत्तीस ही तो करेक्ट आंसर है इस क्वेश्चन का। बताओ इससे आसान तरीका हो सकता है? बताओ कितनी आसान तरीका से हमने आपको बताया। किसी को डाउट, किसी को डाउट इस क्वेश्चन में बोलो, किसी को डाउट इस क्वेश्चन में आपको नहीं होनी चाहिए। चलो आगे बढ़ते हैं, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन को हल कर लेते हैं। आप जो आपके सामने है, देखिए इस क्वेश्चन को कैसे हल कर सकते हैं। तो हल करने के लिए तो दो सेकंड लगेगा, दो सेकंड नहीं मेरे भाई, पेन उठाने की जरूरत नहीं है, है ना। तो दोनों तरीका मैं बता दूंगा। यदि किसी आयत की लंबाई को दस परसेंट वृद्धि, चौड़ाई को दस परसेंट कमी की जाए तो आयत के क्षेत्र में परिवर्तन क्या होगा। ये क्वेश्चन है, हमको बताना है जो आयताकार जो है दस परसेंट लंबाई दस परसेंट चौड़ाई में वृद्धि करते हैं तो उसके क्षेत्रफल में, क्षेत्रफल में क्या होगा, वृद्धि कमी करते हैं तो क्षेत्रफल में क्या परिवर्तन आएगा, तो कैसे निकालो, वो दोनों तरीका बताऊंगा, एगो बिना पेन वाला एगो पेन वाला। तो पहले पेन वाला समझते हैं तरीका। पेन वाला तरीका क्या है, देखिए दस प्रतिशत फ्रैक्शन वैल्यू क्या होता है, एक बट्टे दस। अगर लंबाई पहले दस है तो उस पर दस प्रतिशत की वृद्धि हो गई तो दस पर एक बढ़ेगा तो ग्यारह होगा, हाँ या ना। अरे भाई दस प्रतिशत लंबाई में वृद्धि हुई, दस प्रतिशत फ्रैक्शन वैल्यू एक बट्टे दस, दस पर एक बढ़ गया यानी दस से ग्यारह हो जाएगा, क्लियर है ना। फिर उसके चौड़ाई में, फिर उसके चौड़ाई में, क्लियर है, यहाँ पर लिखते हैं ये ग्यारह, फिर उसके चौड़ाई में, क्लियर, फिर उसके चौड़ाई में दस प्रतिशत की कमी हो गई, पहले दस था, पहले दस था, क्लियर है ना, पहले दस था और उस पर एक की कमी हो गई तो अब चौड़ाई कितना हो जाएगा, नौ होगा, हुआ कि नहीं होगा बताओ। ये तो बच्चे वाली बात है, आप बोलेंगे बिल्कुल सही। अरे दस परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू एक बट्टे दस, दस पर एक वृद्धि, दस पर एक वृद्धि ग्यारह, दस पर एक की कमी, दस पर एक की कमी नौ, बात खत्म। चलो मैं पूछूं भाई एरिया बताओ, तो एरिया क्या होता है मेरे भाई, एरिया क्या होता है बताओ। आयत का एरिया क्या होगा, लंबाई गुणे चौड़ाई, तो लंबाई ये च-, ये दोनों लंबाई चौड़ाई, ये लंबाई चौड़ाई, एरिया क्या होगा सौ, पहले सौ और उसके बाद निन्यानवे, है ना। यानी पहले क्षेत्रफल कितना सौ था, अब क्षेत्रफल कितना हो गया निन्यानवे हो गया। कितनी की कमी हो गई, एक की कमी हो गई। एक की कमी किस पर, सौ पर, सौ पर, तो सौ परसेंट पर कितना, सौ से सौ खत्म हुआ, एक परसेंट की कमी हो गई। यही तो करेक्ट आंसर है, यही तो करेक्ट आंसर है, एक परसेंट की कमी। कमी क्यों, क्योंकि यहाँ माइनस में घट रहा है, तो एक परसेंट की हमेशा क्या होगी आपको कमी हो जाएगी एरिया में। बात खत्म, बात खत्म।
अब इसको बिना पेन से कैसे उठा के करोगे, बी बोलो सॉरी, बिना पेन उठाए कैसे करोगे बताओ, कैसे कर सकते हो? तो तरीका समझो, इसको पेन उठाने की जरूरत नहीं है, बस आंख से इस क्वेश्चन को देखना है, क्वेश्चन सॉल्यूशन हो जाएगा। कैसे समझना, देखिए जब भी इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाए जो आपके सामने है कि लंबाई चौड़ाई में दस परसेंट की कमी हो रही है, तो हमेशा आपको याद रखना, टैटू करवा लो या गांठ बांध लो कि हमेशा आपको कमी होगी। क्या होगी भाई? कमी होगी, वृद्धि हो ही नहीं सकता। क्लियर ना? हमेशा आपको कमी होगी, हमेशा आपको एक बात तो पता चल गई कमी होगी, तो कमी निकालोगे कैसे ना, ये समझो। तो हमेशा आपको पता है कि कमी हो गई, और क्वेश्चन में दे रखा है दस परसेंट लंबाई में दस परसेंट चौड़ाई में क्या होती है कमी वृद्धि, तो दस लिखना है, ध्यान से समझना। हमेशा आपको क्या होगी मेरे भाई, कमी हो गई है ना, कमी हो गई। तो कैसे निकालोगे, एक्स बटे दस का होल स्क्वायर है ना, दस का whole square, oh sorry X square, X square बट्टे दस, एक्स स्क्वायर बट्टे सौ, यार क्या मैं कर रहा हूँ भाई, एक्स स्क्वायर बट्टे सौ। हमने क्या बोला, जब भी कमी हो तो कमी होगा तो कैसे निकालोगे, एक्स स्क्वायर बट्टे दस प्रतिशत कर देना। बात समझ में आई, ये एक्स क्या है, जो वैल्यू क्वेश्चन में दिया गया हो लंबाई चौड़ाई, तो लंबाई चौड़ाई कितना है दस, दस का स्क्वायर कर दो और बट्टे में सौ कर लो, काट दोगे हमेशा एक परसेंट की कमी आएगी। करेक्ट आंसर। क्या आपने समझा इस क्वेश्चन को, हमने कैसे किया मेरे भाई, कैसे किया मेरे भाई बताओ कैसे किया। हमने बताया जब भी इस तरह से क्वेश्चन आए तो हमेशा आपको क्या होगी, कमी होगी। और कमी कैसे निकालोगे, जो वैल्यू क्वेश्चन में दे रखा होगा उसका स्क्वायर करके सौ से डिवाइड है ना, उसका स्क्वायर करके सौ से डिवाइड, यानी एक्स स्क्वायर बट्टे सौ प्रतिशत। क्लियर है। तो एक्स का वैल्यू क्या होगा, जो आपके क्वेश्चन में वैल्यू दिया है दस, दस रखेंगे, दस का स्क्वायर सौ, सौ से काटा हुआ एक परसेंट ही होगा, तो एक परसेंट शुद्ध आंसर। बताओ, तो पेन उठाओगे इस क्वेश्चन, पेन उठाने की जरूरत ही नहीं है। क्लियर है ना। चलो, तो अभी तक हमने जितना क्वेश्चन बताया, क्या आपको एक भी क्वेश्चन में डाउट है तो पूछना है, और डाउट नहीं है तो प्लीज़ चैनल को शेयर कर देना, और लाइक इस वीडियो को तो ठोक ही दो और शेयर दबा के कर दो, है ना, दबा कर आग लगा दो, शेयर कर। जो जो लड़के, जो जो मेरे आपके भाई बहन तैयारी कर रहे हैं, शेयर करो उसके पास वीडियो और देखिए ये वीडियो। क्लियर, ये सभी लेटेस्ट क्वेश्चन है। तो I hope आपको सारा क्वेश्चन समझ में आया होगा। अगर सारा क्वेश्चन समझ में आए तो शेयर कर देना है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर, जय हिंद।